Hello, good morning everyone. This is Dr. S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College and आज हम PYQ करने वाले हैं। हालांकि तो टॉपिक पे मत जाइएगा, PYQ discuss करने वाले हैं जो काफ़ी बेहतरीन सेशन रहेगा। और, uh, it's not a global warming, we are not discussing about the global warming, but PYQ करेंगे। पूरा एक घंटे का सेशन रहेगा और इस एक घंटे में हम 2016 के फेज़ वन के सारे पेपर को कर लेंगे, ठीक है। थोड़ी सी रफ्तार ज़्यादा रहेगी और, अ, फोकस बना के देखिएगा ताकि आप उससे सीख पाएँ। एंड it not just ये ऐसा सेशन नहीं है कि जैसे आप, अ, क्वेश्चन देखा और आंसर बता दिए, तो लिटिल बिट, अ, थोड़ा सा एक हम एक्सप्लेनेशन भी करेंगे जिससे आप आसपास के क्वेश्चंस को समझ पाएँ। इसके पहले मैं बता दूं कि कोरोना का प्रकोप अभी जारी है। केरला और कुछ साउथ के ऐसे स्टेट हैं जहां पे कोरोना, अ, के वेरिएंट मिल रहे हैं। तो इस संदर्भ में हमारी स्टडी कभी रुकनी नहीं चाहिए और Unacademy आपको ये मौका देता है कि आप घर पे बैठ के, अ, कंफर्ट अपने जोन में पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। अनलिमिटेड एसेस मिलेगा सारे कोर्स का, प्रैक्टिस टेस्ट होगा, बहुत सारे चीज़ है। बैच कोर्सेज, मेरे बैच कोर्सेज अभी चल रहे हैं और 11 अगस्त को भी एक बैच, बैच आ रहा है। मेंटरशिप मिलेगा, this is very very important. अगर आप किसी मेंटर के गाइडेंस में पढ़ेंगे तो बेहतर करेंगे। और रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन रहता है। स्टडी मटेरियल हम लोग अब भेज रहे हैं आइकॉनिक Subscription के साथ, तो iconic is better, right, plus is also better. ऐसा नहीं है कि प्लस और आइकॉनिक दोनों ही अच्छा है। थोड़ा आइकॉनिक और रिफाइन हो जाता है because इसमें personal coach, study planner, expert guidelines, बहुत सारी चीज़ मिलती हैं। तो, अ, आप, ये मेरा बैच अभी स्टार्ट हुआ था, इससे भी इनरोल कर सकते हैं। 28 जुलाई, ज़्यादा दिन नहीं हुआ। अ, पूरे NEET UG में सबसे ज़्यादा जो कोड इस्तेमाल होता है वो डॉक्टर एस के सिंह होता है, because हर बच्चा चाहता है कि मैं डॉक्टर के गाइडेंस में आके पढ़ूं और बेहतर करूं, और आप बेहतर कर सकते हैं। ये भी मेरा बैच चल रहा है, इसमें भी आप इनरोल हो सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा, अ, आप सबके लिए ये ऑफ़र है जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं और अच्छा कर सकते हैं, राइट। अब हम बात करते हैं NEET UG की। इसमें कुछ, अ, क्वेश्चन हमने किए थे, है ना, कुछ क्वेश्चन किए थे और मैं, अ, मुझे लगता है कि 10-15 क्वेश्चन हमने कर लिए थे। अ, एक सेकंड, वन वन टेन से कर देते हैं, one one zero, one one zero, right. आपको पोल में, अ, पोल तो है ही नहीं, आपको यहाँ पे, अ, आंसर जो है, अ, कमेंट सेक्शन में देना है। कौन-कौन उपस्थित है? Biology of Hindi by Rohit Bishnoi, Dell laptop, study fun time and, uh, या फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। तो first question, the following feature is not present in phylum Arthropoda. इनमें से कौन सा फीचर जो है फाइलम ऑर्थोपोडा में आपको देखने को नहीं मिलता है, बताइए। फाइलम ऑर्थोपोडा में देखिए आंसर कैसे लिखना है, वन वन टेन का क्या आंसर है, ऐसे लिखना है। तो वन वन टेन का आंसर क्या है, सी है। तो ऑर्थोपोडा दैट इज ऑर्थो का मतलब ज्वाइंटेड, पोडा का मतलब पैर, ठीक है। तो jointed appendix are seen in Arthropoda. Arthropoda के जितने भी आउटर कवरिंग होते हैं they are made up of chitinous, very hard nature. Metameric segmentation, yes, uh, there is a true segmentation are there, number of segments are fixed, but the parapodia is a feature of annelids. Parapodia is feature of annelids. So parapodia is feature of annelids, so answer will be C. Great. क्या study with fun time, Anjali, future, Chandrita, Supriya, very good, that's great, good. Uh, 111, fertilization in human is practically feasible only if. Uh, fertilization कहाँ पे प्रैक्टिकली फिजिबल हो सकता है, प्लीज ऐसे आंसर लिखेगा। वन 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 का आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में। यस, हार्दिक, सुप्रिया, वैष्णवी, बताइए, संगीता जी। तो वन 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 का आंसर है बी, वेरी गुड। जब ओवम, जब ओवम और जब ovum and sperm transported at the same time at the isthmus और ampullary junction of fallopian tube, जब इधर से स्पर्म आ रहा है, इधर से ओवम है, दोनों आपस में संगम हो जाता है तो फर्टिलाइजेशन होता है। आपको पता है कि ओवम कब आता है, कोई बता सकते हैं कमेंट में, ओवम कब रिलीज होगा, ओवम कब रिलीज होगा? Yes, fourteenth day of menstrual cycle, but it is not a fix, it is not a fix, ऐसा नहीं है कि फोर्टीन्थ डे में ही रिलीज हो जाए। तो ओवरऑल मान के चलते हैं दस से सत्रह दिन ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल के बीच में कभी भी ओवुलेशन हो सकता है और उस समय कॉपुलेशन हो तो there is a high chance of pregnancy. Great. तो वन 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 का आंसर है बी। वन वन टू, वन वन टू कमेंट में आंसर देना है। Stem modified into the green organ performing the functions of leaf are known as cladodes, phyllodes, phylloclades, scales. बताइए वन वन टू, वन वन टू, वन वन टू। तो आंसर विल बी वन वन टू का आंसर क्या है, फाइलोक्लेट्स, फाइलोक्लेट्स। इस स्टेम का मॉडिफिकेशन है, फ्लैट ग्रीन ऑर्गन हो जाता है, ओपंशिया में रिपोर्टेड है, ओपंशिया में रिपोर्टेड है। Great. Saumya Srivastava, Sunaina ji, great, Dhanu, good. Next one one three, which of the following pair of hormone are not antagonist having opposite effect to each other? I think ये कराया भी था। एंटागोनिस्ट का मतलब अपोजिट फंक्शंस है ना, आ, नहीं है, नहीं के बारे में बात करते हैं, नहीं, ठीक है। पैराथायरॉइड हार्मोन पीटीएच, ये क्या करता है, they increase the calcium level inside the inside the blood. Calcitonin, calcitonin का फंक्शन बताइए, कैल्सिटोनिन का फंक्शन बताइए। ग्रेट, 113 का आंसर है डी। दोनों ये अपोजिट फंक्शंस हैं। Hormone are not antagonist, opposite function. Insulin क्या करता है? ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को घटाता है और ये बढ़ाता है, ये एंटागोनिस्ट है। ये कैल्सिटोनिन घटाता है। एल्डोस्टेरोन आपकी बीपी को बढ़ाएगा, अल्टीनेटिव फैक्टर आपके बीपी को घटा देगा, बट रिलैक्सिन और इनहिबिन is not antagonist. 114, 114 answer बताइएगा 114 का, 114 कमेंट में आंसर दीजिएगा। Which of the following is not, not पे खासकर ध्यान देना है, not stem modification. Picture of Nepenthes, thorn of citrus, tendril of Cucurbitaceae and flattened structure of Opuntia. ठीक है, 114 आंसर बताइए। Not a stem modification. तो the picture of Nepenthes is not a stem modification, stem का मॉडिफिकेशन नहीं है, this is a modification of leaf, ये लीफ का मॉडिफिकेशन है और इसके लीफ के जो पेटल्स और सेपल्स होते हैं बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करेंगे और इंसेक्ट फंस जाएगा वहीं पे होगा। बाकी थॉर्न्स, टेंड्रिल्स और flattened structure of Opuntia are the feature of, are the feature of, uh, stem modification. Next question 115, which of the following approaches does not give the defined, definite, uh, defined action of contraceptive, defined action of contraceptives. 115, 115, इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं ताकि आप देख पाएं अच्छे से। आंसर कमेंट में बताइएगा, 115 का आंसर कमेंट में बताइएगा, कमेंट में बताइए 115 का आंसर। हम्म <clears throat> ग्रेट ग्रेट ग्रेट, 115 का डी, 115 का D, that is vasectomy prevent spermatogenesis, ये गलत है। Barrier method prevent fertilization, barrier method is also important to, uh, prevent, uh, STDs, right? Prevent fertilization slash STDs, sexually transmitted disease. Intrauterine devices like, uh, Copper T, multi-loaded copper T and all, uh, या hormone releasing, they increase the phagocytic of sperm, suppress the sperm motility and fertilizing capacity of sperm. Hormonal contraceptives prevent, retard the entry of sperm, prevent the ovulation. But vasectomy prevent spermatogenesis गलत है। वैसेक्टमी ये हो सकता है कि आपके ट्रांसपोर्ट ऑफ, uh, स्पर्म को प्रिवेंट कर सकता है। स्पर्म तो बनेगा ही बनेगा। ये देखिए, मान लीजिए ये टेस्टिस है, ये टेस्टिस है, ठीक है, और ये टेस्टिस से लाइट गई, थोड़ा सा डेविएट हो सकता है बीच बीच में, देखते हैं। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, तो यहाँ पे ये हमने वास डिफरेंस को कट करके बांध दिया है, वास डिफरेंस को कट करके टाई कर दिया है, है ना। तो स्पर्म तो बनेगा ही बनेगा, बट स्पर्म माइग्रेट नहीं हो रहा, मूव नहीं हो रहा, राइट। 116, 116, यस प्लीज बताइएगा। 116 tricarpellary syncarpous gynoecium is found in the flower of, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बताइएगा। Yes, that's a Liliaceae, great. 116 का आंसर विल बी ए, 116 का answer will be A. Komal Kashyap, cockroach cockroach, study with fun time, Narutam, great, Suresh, Manju, Lata, Anjali, Dharmesh, good good good. Liliaceae, तो आपको ये याद करना है Liliaceae. In context of amniocentesis's which of the following statement is incorrect? You have to know about the what is amniocentesis's, right? Amniocentesis's में देखिए क्या प्रोसेस होता है, समझिए जरा एमिनोसिंथेसिस को कि <clears throat> मान लीजिए लेडी है और ये लेटी हुई है और इसका पेट ऐसे निकला हुआ, ठीक है। हम क्या करते हैं, एक निडल लेते हैं और, अ, अल्ट्रा, अ, यूएसजी गाइडेड निडल होता है। यूएसजी गाइडेड का मतलब क्या है, दिस इज अ प्रॉब, जैसे डॉक्टर ऐसे आपको पेट पे रगड़ते हैं, तो जैसे हमने यहाँ पे क्या किया कि जैसे ये पेट है, मुझे अमीनोसिंथेसिस करना है, तो एक अल्ट्रासाउंड का प्रोब यहाँ रखूँगा, ठीक है, और नीडल यहाँ लगाऊंगा और अपने इस पे स्क्रीन पे देखूंगा, ठीक है। तो ये अल्ट्रासाउंड का जो प्रोब है, ये अल्ट्रासाउंड का प्रोब है, वो अंदर का चीज़ दिखाएगा और नीडल मैं उसी के सहारे अंदर लेके जाऊंगा। तो एब्डोमेन से नीडल सीधा अंदर जाएगी, मसल्स को कंट्रैक्ट, अ, अंदर जाते हुए यूट्रस तक जाएगी, क्योंकि यूट्रस के अंदर बेबी है ना, है ना, यूट्रस के अंदर जाएगी, प्ले-, प्लेसेंटा को क्रॉ-, प्लेसेंटा तो इधर है, यूट्रस को क्रॉस करके और जितने भी एमनियोटिक फ्लूइड है उनको कैप्चर कर लेंगे। तो this is very invasive process, हर कोई नहीं कर पाता है, ठीक है, और हर जगह होता भी नहीं है।
पहले के टाइम में amniocentesis is used to determine the sex of the fetus, whether it is a female और मेल। और अगर फीमेल होता है तो लोग फिटिसाइड कर देते थे। अब बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन है, पी एन पी डी सी ऐसे प्रिवेंटिव है, ऐसे मुझे फुल फॉर्म नहीं आ रहा, तो उसके ऊपर तो केस भी हो सकता है। आपका डी एम सी मतलब, अ, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, अ, एम बी बी एस का, जिससे आप प्रैक्टिस करते हैं, वो कैंसिल हो जाएगा, जेल हो सकती है, बहुत सारी चीज़ें। तो, uh, it is usually done when the woman between 14 to 16, uh, week of pregnancy. So this one is a correct, right? ये करा सकते हैं। It is used for the pre-, prenatal sex determination. Yes, uh, ये prenatal sex determination को करा जा सकता है, ठीक है। Uh, this is a correct one, ठीक है। और, uh, next देखते हैं, इनकरेक्ट ढूंढना है हमें ना। Uh, ये देखिए, अरे अरे, it is used to prenatal sex determination. और सी है it can use for det-, uh, detection of Down syndrome. Yes, uh, जितने भी, uh, जेनेटिक एबनॉर्मलिटीज होती हैं, जेनेटिक एबनॉर्मलिटीज होती हैं, उनको ये खासकर उनके डायग्नोसिस में बहुत बड़ा इसका इस्तेमाल होता है। It can, it can be use for the detection of cleft palate. Cleft palate जो होता है, वो क्लेफ्ट पैलेट का मतलब होता है कि जो पैलेट होता है ना, हार्ड पैलेट, सॉफ्ट पैलेट, आ, आ करोगे तो अपने टंग से आगे के साइड में जब करोगे तो आपको हार्ड पैलेट नजर आएगा, पीछे सॉफ्ट पैलेट आएगा। तो this palate is fuse with your lips, आपने किसी किसी बच्चे को देखा होगा, ठीक है, तो उसे फिक्स हो जाता है। तो we can diagnose, uh, through the amniocentesis. और इसे आजकल ई एन टी सर्जरी कितना एडवांस हो चा-, हो चुका है तो ठीक भी हो जाता है, है ना, बर्थ के बाद ठीक भी कर सकते हैं। तो answer will be D. One one eight, one one eight, the standard petal of papillon, Papilionaceae corolla is called. Yes, 118, 118. Yes, please बताइएगा। 118, that is called vexillum. Vexillum, that is called vexillum, that is called vexillum. Great, good. Future Saloni, great. Dell laptop, good, good, good. The cells of telophase state is absorbed by the student in a plant brought from the field. He tells his teacher that the cells is not like other cells at the telophase stage. There is no formation of cell plate and thus the cell is containing more number of chromosome as compared to the dividing cells. This would be result in aneuploidy, polyploidy, somaclonal variations and polyteny. बहुत ही आसान क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन है। आंसर बताइएगा सारे लोग। 119 का answer will be B. That's a clear indication of polyploidy. There is a clear indication of polyploidy. Great. Sana Khan, Dhanu, Mayank, Anjali, study with fun time, great. 120 specialized epidermal cell surrounding the guard cell is called. <laughs> देखो कितना आसान क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो आपको पता है कि this there is a stomatal pore, this is a stomatal pore, stomatal pore है, and this stomatal pore is guarded by guard cell, this is guarded by guard cell. And guard cell के ऊपर क्या होता है, गार्ड सेल के बाहर क्या होता है, गार्ड सेल के बाहर क्या होता है, यस बताइए, गार्ड सेल के बाहर क्या होता है, हम्म, गार्ड सेल का बाहर क्या होता है, सब्सिडरी सेल्स, है ना, सब्सिडरी सेल। तो this is answer will be subsidiary cells, subsidiary cells, right. देखिए the guard cell is important for the opening and closing of stomata. The guard cell के अंदर पोटेशियम अंदर जाएगा, है ना, पोटेशियम अंदर जाएगा, तो पोटेशियम अंदर जाएगा तो एंडोस्मोसिस होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि वाटर पोटेंशियल कम हो जाएगा। एंडोस्मोसिस होगा, पानी अंदर जाएगा, गार्ड सेल फूलेगा तो स्टोमेटा खुलेगा, पढ़ाया है। Depletion of, uh, which gas in the atmosphere can lead an increased incidence of skin cancer? इनमें से कौन सा ऐसा गैस है जिनकी कमी के कारण, अ, जो कि, जो बढ़ जाए तो आपका स्किन कैंसर हो सकता है? यस प्लीज बताइए। Nidhi great, Sana Khan good, study fun time. तो one two one, one two one का आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए, B, that is a ozone. तो डिप्लीशन ऑफ विच गैस, तो ओजोन का लेयर अगर कम हो जाए, पतला हो जाए, तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हमारी ज़मीन पे आ जाएंगे। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हमारी ज़मीन पे आएंगे तो क्या होगा, स्किन कैंसर का चांस होगा। यूवीबी, अल्ट्रावायलेट बी जो होता है म्यूटेशन कर सकता है, डीएनए में चेंजेस कर सकता है, तो answer will be B. 112 in the test cross involving the F1 hybrid and, uh, more paternal type of spring were produced than the recombinant type of spring. This is indicate 122. Answer बताइए 122, 122, 122. The two genes are linked and present on the same chromosome. That's a test cross, है ना? टेस्ट क्रॉस में F1 जनरेशन को हम किसके साथ करते हैं? रिसेसिव, रिसेसिव पेरेंट के साथ करते हैं, रिसेसिव पेरेंट के साथ करते हैं, रिसेसिव पेरेंट के साथ करते हैं। तो जब F1 जनरेशन रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस होता है, the two genes are linked and present on the same chromosome.
Answer 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, yes please, 1 2 3, 1 2 3. Which of the following feature is not present in Periplaneta americana cockroach? Periplaneta americana is a cockroach or what? Earthworm. Hmm. 1 2 3. बताइए, बताइए, study with fun time. Cockroach, yes. 1 2 3 is answer will be B. Great. 1 2 3 का आंसर जो है हमारा B होगा। Indeterminate and radial cleavage during the embryonic development. Embryonic development. Pick out the correct statement. इनमें से आपको correct statement ढूंढ लेना है। Hemophilia is a sex-linked recessive disease. Down syndrome is due to the aneuploidy. Phenylketonuria is an autosomal recessive disorder and sickle cell anemia is a X-linked recessive disease. Pick out the correct statement. Correct statement ढूंढिए। 1 2 4. Yes please बताइए। 1 2 4. 1 2 का 4. My name is Dr. S K Singh. 1 2 4. Answer will be D. A, B and C are correct. Problem हो गई थी, आ, थोड़ा सा नेटवर्क वगैरह, लाइट वगैरह। Now I think fine. Hello, hello, hi, hello, hi. Hello, कैसे हो? Yes, we are, we are live now and, uh, yeah, तो शुरू कर लेते हैं, शुरू करते हैं। हेलो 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 हेलो, बस अभी स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन से पे थे हम लोग? क्वेश्चन नंबर बताइए, क्वेश्चन नंबर कौन से क्वेश्चन नंबर पे थे हम लोग? मोस्ट प्रोबेबली अमीनो सिंथेसिस वगैरह कर रहे थे, है ना? तो test cross which of the following features present Periplaneta America, pick out, या ये वाला था। हम्म, या 122। आइए फटाफट करते हैं। तो 124 पे थे हम लोग, ठीक है, 124 पे थे और आइए फटाफट से आ, करते हैं।
तो हीमोफीलिया जो होता है हमारा, हीमोफीलिया जो होता है, हीमोफीलिया, अ, करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है, करेक्ट वन, ठीक है। तो haemophilia is sex link recessive disease, this is a correct one. और खासकर इसमें कैस्केड प्रोटीन डिसफंक्शन हो जाता है, there is a dysfunctioning of cascade protein, तो इसकी वजह से ऐसा हो जाता है। Down syndrome is due to the aneuploidy, that is the, uh, twenty first number of chromosome के ऊपर होता है, that is the twenty two one plus one, ठीक है। और phenylketonuria is autosomal recessive disease and, uh, somehow this is called, uh, inborn, inborn error of metabolism, inborn error of metabolism, inborn error of metabolism भी होता है इसे, है ना। Sickle cell anaemia is not a X link, this is a autosomal disease, right. तो A B C is a correct statement, while the D is a incorrect one, while the D is a incorrect one, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which type of tissue correctly match with its location? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, NEET 2020 के अंदर भी इस टाइप के क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, बताइएगा। Which of the following is a correctly match with its location? Smooth muscles, wall of intestine, areolar tissue, tendon नहीं होगा, transitional epithelium, tip of nose, cuboidal epithelium. तो आंसर विल बी ए। 1 2 5 का आंसर ए, 1 2 5 का आंसर क्या होगा? ए होगा, ठीक है, 1 2 5 का answer A. Match the terms, uh, in the column first with their description and column second, choose the correct option. Choose the correct option. Correct option choose करना है, बताइएगा। 1 2 6 का आंसर क्या होगा, कमेंट में बताइएगा। रोहन आयुष बताइए, मयंक यस बताइए। 1 2 6 it's a B. Codominance is a heterozygous organism, only one allele express itself. So this one is the correct. Otherwise, uh, नहीं, B ये वाला है, A, A, this one. A का second, A वाला, A का second, uh, A का second dominance is what? A वाला. 1 2 7, 1 2 7, 1 2 7, 1 2 7, 1 2 7 का आंसर बताइए। 1 2 7, Complex of ribosome attached to the single strand of RNA is known as 127. Answer is polysomes. Answer is polysomes. Answer is polysomes, right? Answer is polysomes. 128, 128, 128. A tall true breeding garden pea plant is crossed with the dwarf true breeding garden pea plant. When the F1 plants were self, resulting in a genotype of ratio of what? Tall true breeding garden pea is crossed with the dwarf true breeding garden pea in F1 plant were, तो आपको ये नजर आ रहा है, this is a monohybrid cross. Monohybrid cross में क्या रेशो होता है आप सबको पता है। तो 1 2 8, 1 2 8 का आंसर है ए, ए, ठीक है। आगे microtubules are the constitute of microtubules 1 2 9, yes microtubule किसके पार्ट होता है? अल्फा अल्फा दीपक बताइए। माइक्रोट्यूब्यूल्स आसान क्वेश्चन है। 1 2 9 क्या आंसर होगा? 1 2 9, 1 2 9 बताइए। Study with fun time. 1 2 9 answer will be yes, बताओ बताओ जल्दी बताओ। Answer will be B, spindle fibers, centrioles and cilia. Which of the following is the most appropriate described hemophilia? आपको पता है कि हीमोफीलिया में लिवर के अंदर एक जीन होता है and this gene is controlling the cascade protein. Cascade protein को कंट्रोल करता है and this cascade protein is what? Cascade protein जो होता है हमारे ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को कंट्रोल करता है, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को कंट्रोल करता है, है ना, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को कंट्रोल करता है और जब जब हमें चोट लग जाती है तो उसको कंट्रोल करता है। तो answer will be this one. X link recessive disease, तो एक्स लिंक रिसेसिव डिजीज है, रिसेसिव जीन डिसऑर्डर नहीं, क्रोमोसोमल और डोमिनेंट जीन नहीं। Spindle fibres attach on to 131, 131 आइए बताइएगा। मयंक, सुनैना, मोनिका ग्रेट, शिखा पटेल, 131, 131, यस आसान है। 131 का आंसर है B, kinetochores of the chromosome. Kinetochores of the chromosome, kinetochores यहाँ पे होता है, वहीं से अटैच रहता है। 132, which of the following cell organelles is enclosed by single membrane. इस टाइप के क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको याद होना चाहिए, make a list for the single Bounded, single bounded organelles, ठीक है। Make a list of double bounded organelles and membraneless, membraneless. तो ये आपको आना चाहिए कौन कौन सा स्ट्रक्चर कैसे कैसे होता है, you have to know. Yes please बताइए। Uzair study with fun time, 132 का आंसर बताइए। तो answer will be A, lysosome. Lysosome, तो लाइसोसोम जो होता है they are enclosed by the single membrane by the nuclei. दो मेम्ब्रेन होता है, आउटर और इनर, है ना। माइटोकॉन्ड्रिया के पास भी दो मेम्ब्रेन होता है, आउटर और इनर। इनर में जो एफ नॉट और एफ वन पार्टिकल्स होते हैं जहाँ से, अ, एटीपी बनता है, है ना, एटीपी बनता है। तो answer will be A. Three one three three, one three three. Mitochondria and chloroplast are semi-autonomous organelles formed by division of pre-existing organelles and they contain the DNA but lack protein synthesized machinery. Which of the following is option is correct? बताइएगा। 133, 133. Mohammad Zabir, Monica, great. 133. Answer will be C. A is true but B is false. Semi A is true, mitochondria is semi organelles but B is not a true. 134, 134. Nomenclature is governed by the certain universal rule. Which of the following is contrary to the rule of nomenclature? 134, 134, 134. It's a C. Biological name can be written in any language. 134 का answer will be C. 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 135. The typical fat molecules is made up of. Typical fat molecules is made up of. Fat molecules किससे मिलके बना होता है बताइएगा। 135 का B. 1 glycerol and 3 fatty acid molecules, biomolecules का क्वेश्चन है। Which of the following is the start codon? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, सबको आना चाहिए। अलोन बॉय बताओ बेटा, alone boy. Mohammad Jabir, study with fun time, या बताइए, बोलो बोलो बोलो। A U G A. Which of the following statement is wrong? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? ठीक है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? Sucrose is a disaccharides, this is the correct one.
Cellulose is a polysaccharide, correct. Uracil is a pyrimidine and glycine is a sulfur containing amino acid. This one is correct, this one is incorrect. 137 का D, ठीक है, D. Which of the following is not required for the any of the technique of DNA fingerprinting available at present? आपको पता है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का इस्तेमाल जो होता है paternal dispute, criminal cases, rape cases को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में इनमें से कौन सा टेक्निक इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो PCR is very much use. अगर आपके डीएनए के फ्रैगमेंट बहुत ही कम होते हैं तो पीसीआर मशीन में उसे एम्पलीफाई कर सकते हैं। Zinc sulphur, zinc finger analysis is not a use. Restriction enzyme cut करने के लिए यूज होता है और डीएनए डीएनए हाइब्रिडाइजेशन भी होता है। तो आंसर will be B. 138 का आंसर विल बी बी, ठीक है। 139, which of the following is not characteristic feature during the mitosis in the somatic cell? Mitosis of the somatic cell बताइएगा। Mitosis of the somatic cell, study with fun time, Sunaina बताइए। 139 लिखिए कमेंट करके। 139, great, it's a D. D. Spindle fibres नहीं होगा। Disappearance of nucleolus, chromosomal movement and synapsis, तो answer will be D, synapsis. Synapsis में नहीं होता है। 140, which of the following is required as an inducer for the expression of lac operon? तो ये, ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है। 140, 140 फेमस क्वेश्चन है, ठीक है, आंसर बताइएगा। तो which of the following is required as an inducer for the expression of lac operon? तो ग्लूकोज तो होगा नहीं, लैक है ना, तो लैक्टोज होगा, तो आंसर बोल लिखो सी, कमेंट में आंसर लिखो सी, ठीक है, answer will be C. 141, in meiosis the crossing over is initiated by, famous question, important question आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 141, 141, yes please, 141। सो या pachytene, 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 right. 142, analogous structure are result of, बताया है एसी में बैठ के एचडी मूवी देखने का मजा ही कुछ और है। तो ए मतलब analogous organ convergent evolution, homologous organ divergent evolution, तो analogous organ convergent evolution. 142 answer will be B.
ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन, आंसर क्वेश्चन देखते ही मारना है। ठीक है, 142, 143, not 2. Which of the following is all are macronutrient? जब मैं Unacademy पे पढ़ाया था तो इसके लिस्ट बताया था आपको कि इनमें से कौन सा मैक्रो और कौन सा माइक्रो है। तो मैक्रो न्यूट्रिएंट ढूंढना है, इनमें से कौन सा मैक्रो न्यूट्रिएंट, कमेंट करके बताइए। मयंक पटेल, धानु जी, यस जी बताइए। अलोन, मोहम्मद जाबीर, यस। चंद्रप्ता, वंस, बताइए। 143, आंसर विल बी 143 का D, nitrogen, nickel and phosphorus, nitrogen, nickel and phosphorus, nitrogen, nickel and phosphorus, 1 nitrogen, nickel and phosphorus. 144, which of the following two statement regarding the origin of life? मैंने ओरिजिन ऑफ लाइफ पढ़ाया है आप सबको। The earliest organism are appear on the earth were non-green and presumably anaerobes. The first autotrophic organism were chemoautotrophs and never release oxygen. One of the statement which of the following options is correct? इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Yes please. 144, 144, 144. Answer will be C. Both A and B are correct. दोनों ही ऑप्शन बहुत ही बेहतरीन है। 145, in the chloroplast the highest number of proton are found in stroma, lumen of thylakoid, intermembrane space.